तो अफं़र दोस्तों आपका में सवागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल पर आज हम लोग जानने वाले हैं कि एक आमीन का फिल्ड पर सबसे पहला काम क्या होता है ज़ियर आमीन फिल्ड पर नापी करने जाते हैं तो वह सबसे पहले काम क्या करता है ठीक है वीडियो को skip मत कीजे नहीं तो आप लोगों कोई जानकारी नहीं मिलेगा ठीके वीडियो ज्यादा लंबा नहीं होगा सौट में बताने की कोशिस करूँगा और आप लोगों को मालूम भी चल जाएगा कि जब भी हम लोग फिल्ड पर जाएंगे तो हमारा सबसे पहला काम क्या होना चाहिए तो जब भी आमीन फिल्ड पर जाते हैं तो वो सबसे पहले नकसा को देखते हैं नकसा देखने का मतलब यह नहीं है कि जिस plot को नापी करना है उस plot को जाकर के डायेट नापी सुरू कर दे ऐसा नहीं करना है ठीके आपको धेरी रखना है ठीके आपको सबसे पहला काम ये करना है कि जिस मोजा में आपको नापी करना है ठीके वो मोजा आपके पास रहेगा यानि वो नक्सा आपके पास रहेगा उस नकसे को सबसे पहले आपको चेक करना है चेक करने का जो तरीका है को मैं बता देना चाहता हूँ सबसे पहले आमिन का काम क्या है नकसा को चेक करना की नकसा इसकेल में है या नहीं है नकसा को इसकेल में रहना बहुत जरूरी है अगर वो नकसा scale में नहीं है तो जमीन आप नाप नहीं सकते हैं लेकिन उसका एक अलग प्रोसेस है उस प्रोसेस को किसी ओर टाइम बताएंगे नकसा को चेक करने के लिए सबसे पहले आपको देख सकते हैं यह जो देख रहे हैं यह दहला है इनको क्या करते हैं दहला इन दो होना चाहिए 10 chain होना चाहिए 10 chain 10 chain का मतलब 1000 कड़ी इन दो दहला की बीच के दूरी होनी चाहिए तो मैं अभी इसको चेक करता हूँ यह नकसा ठीक है या नहीं ठीक है देख सकते हैं आप लोग यहां पर 10 chain हो गया मतलब 1000 कड़ी ठीक है 10 chain मतलब 1000 कड़ी 1050 मतलब यह 10 chain से ज़्यादा है तो इसका मतलब इस नकसा से हम लोग नापी नहीं करेंगे ठीक है इसी तरह से आप लोगों को वहां पर जेर्योक्स नकसा मिलेगा लेकिन उसको सबसे पहले काम आपका यही होगा कि उस नकसा को आप सबसे पहले चेक कर लेना कि वो नकसा आपका सही है या नहीं है ठीक है 10 चेन यानि 1000 कड़ी होना चाहिए या फिर 660 फीट होना चाहिए हमेशा याद रखना भूलना नहीं 660 फीट या फिर 1000 कड़ी यानि 10 चेन होना चाहिए ठीक है मैं ये चेक कर रहा हूँ ये 660 फीट हो रहा या नहीं ये जो हम नाप रहे हैं इसमें ये फीट में नाप प्रये हैं तो च। कि ओस असी 680 चुरह नीज साथ कडी होना चाहिए जिस जगह पर उहाँ पर 680 कुरह यानम। शोरी 660 फीट होना चाहिए जिस जगह पर उहाँ पर उहाँ पर 6。 80 feet आ रहा है 2680 feet यानि 20 feet ज्यादा आ रहा है तो इस नक्सा से हम लोग नापी नहीं करेंगे आपको सही नक्सा सही नापी करना है तो ये स्रिप आप लोग जान लेजिए कि आमीन का सबसे पहला काम यही होता है कि जब भी आप जमीन को नापने के लिए जाते हैं तो आपको दो दहला की बीच की दूरी को नाप लेना है कि वो 66 feet हो रहा है या फिर 10 chain ठीक है यानि 1000 1000 कड़ी होना चाहिए इधर से भी आपको नापी कर लेना है और इधर से भी आपको एक बार चेक कर लेना है ठीक है चार-पांच दहला आपको 64 feet से चेक कर लेना कि ये जो chain है ठीक है ये जो दहला है सही है की नहीं देखिए इधर से जब हम नापी कर रहे हैं तो ये परफेक्ट 10 chain में यहाँ पर आ जा रहा है परफेक्ट इधर से हम नापी कर रहे हैं ये 10 chain में आ जा रहा है ठीक है तो कहीं कहीं आपको 10 chain में आएगा कहीं कहीं आपको 10 chain से ज्यादा होगा तो उसको average से निकाला जाता है वह मैं अलग वीडियो में आप लोग को बताऊंगा तो मैं उम्मिद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है वीडियो अच्छा लगा है तो आप लोग लाइक, कमेंट, सेर, सब्सक्राइब जरू कर देना सबसे पहला काम क्या करेंगे आप लोग ठीक है तब से पहला काम आप लोग को यही करना है कि वहाँ पर नक्सा को चेक करना है नक्सा सही में 16 बराबर एक माइल है या नहीं आपको अपने स्केल से दो दहला की बीच की दूरी को माप लेना है मैं उम्मेद करता हूँ कि आप लोग को यह बात समझ में आ गई जएने बाद